सुप्रभातम। Adityam sanskrit के इस क्लास में आपका स्वागत है। आज हम लोग bihar board कक्षा 9th में पढ़ी जाने वाली संस्कृत की पाठ्यपुस्तक piyusham pratham bhag के द्वादश पाठ, बारहवें पाठ, जिसका शीर्षक है veer kunvar singh, veer kunvar singh, उसका अध्ययन करेंगे। veer kunvar singh के बारे में लिखा गया है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के प्रथम स्वाधीनता संग्राम में अंग्रेजों के विरुद्ध क्रांति के अग्रणी नेताओं में जगदीशपुर, जो भोजपुर जिला में है, वहाँ के सामंत बाबू veer kunvar singh का नाम गर्व से लिया जाता है। इन पर संस्कृत में महाकाव्य भी लिखा गया है। हिंदी और अंग्रेजी में इनके कई जीवन चरित्र मिलते हैं। इस पाठ में भी बाबू veer kunvar singh की संक्षिप्त जीवनी है, जिसका हम लोग अध्ययन करेंगे। यहाँ लिख भी रहा है कि भारतस्य प्रथमे स्वतंत्रता संग्रामे, भारतस्य प्रथमे स्वतंत्रता संग्रामे, भारत के पहले स्वतंत्रता संग्राम में नेतृरूपेण, नेता के रूप में veer kunvar singh वृद्धो अपि, veer kunvar singh बुढ़ा होने पर भी वीरतया भागम गृहीतवान, वीरता से भाग लिए थे। भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में नेता के रूप में veer kunvar singh वृद्ध होने पर भी वीरता से भाग लिए थे। धूर्ता वैदेशिका तेन पराजिता, धूर्त विदेशी उनसे पराजित हुए थे। धूर्ता वैदेशिका तेन पराजिता, धूर्त विदेशी उनसे पराजित हुए। तस्य वीरस्य चरित्रम अयम पाठ वर्ण्यते, तस्य वीरस्य उस वीर का चरित्रम अयम पाठ वर्णते, चरित्र यह पाठ वर्णित करता है। उस वीर का जो प्रथम स्वतंत्र स्वाधीनता संग्राम में बूढ़ा होने पर भी वीरता से भाग लिया था, ऐसे बाबू veer kunvar singh के चरित्र का हम लोग इस पाठ में अध्ययन करेंगे। आगे लिखता भी है, देखेंगे यहाँ कि शौर्यस्य पराक्रमस्य धैर्यस्य च समन्वय रूपो veer kunvar singh देशस्य स्वतंत्रतार्थम आंदोलनस्य अनुपमः सेनानी आसीत्। शौर्यस्य मीन्स वीरता के, पराक्रमस्य मीन्स पराक्रम के, धैर्यस्य च और धैर्य के, समन्वय रूपो समन्वित रूप veer kunvar singh, बाबू veer kunvar singh देशस्य स्वतंत्रतार्थम, देश की स्वतंत्रता के लिए आंदोलनस्य आंदोलन के अनुपम सेनानी आसीत, अनुपम सेनानी थे। पहले वाक्य का अर्थ हो गया वीरता, पराक्रम और धैर्य के समन्वित रूप बाबू वीर कुंवर सिंह देश के स्वतंत्रता के लिए आंदोलन के अनुपम सेनानी थे। बिहार राज्यस्य भोजपुर मंडलस्य जगदीशपुर ग्रामे अस्य जन्म अभवत्। बिहार राज्यस्य, बिहार राज्य के भोजपुर मंडलस्य, भोजपुर जिले के जगदीशपुर ग्रामे, जगदीशपुर गांव में अस्य जन्म अभवत्, इनका जन्म हुआ था। बिहार राज्य के भोजपुर जिले के जगदीशपुर गांव में इनका जन्म हुआ था। जनको अस्य साहेब जादा सिंह अतीव प्रभावशाली पुरुष। जनको अस्य इनके पिताजी साहेब जादा सिंह, साहेब जादा सिंह अतीव प्रभावशाली पुरुष, बहुत ही प्रभावशाली पुरुष थे। देवी भक्त कुंवर सिंह आखेट कुशला आसीत। देवी भक्त बाबू वीर कुंवर सिंह आखेट करने में कुशल थे। आखेट का अर्थ होता है शिकार। पहले के राजा महाराजाओं का यह शौक हुआ करता था कि सुबह में नित्य क्रिया किए, इसके बाद भोजन के पश्चात वह राज कार्य करते थे और सायंकालीन समय में वह आखेट करते थे, वन विहार करते थे। और एक चीज यहां ऑब्जेक्टिव में जो पूछ देता है कि बाबू वीर कुंवर सिंह किसके भक्त थे, तो यहां लिखा देवी भक्त। देवी भक्त बाबू वीर कुंवर सिंह देवी भक्त थे और शिकार करने में कुशल थे। नेक्स्ट पैराग्राफ देख, लिखता है तारुण्ये एतस्य विवाहः गया प्रमंडले स्थितस्य सूर्यतीर्थस्य देव नामकस्य भूस्वामिनः फतेह नारायण सिंहस्य कन्यया जातः। लिख रहा है कि तारुण्ये, तरुणावस्था में ही एतस्य विवाह, इनका विवाह गया प्रमंडले, गया प्रमंडल में स्थितस्य स्थित सूर्यतीर्थस्य, सूर्यतीर्थ के देव एक स्थान का नाम है, नामकस्य भूस्वामिनः, नाम के जमींदार फतेह नारायण सिंह से फतेह नारायण सिंह जमींदार थे फतेह नारायण सिंह, कन्याया जातः, कन्या से हुआ था, बेटी से हुआ था। लिख दिया कि तरुणावस्था में ही इनका विवाह गया प्रमंडल में स्थित सूर्यतीर्थ देव, जो छठ के लिए अत्यंत ही प्रसिद्ध है, देव में प्राचीन सूर्य मंदिर है और वहाँ जो है अब देश के भिन्न भिन्न कोने से भी लोग आते हैं, लेकिन बिहार के लगभग लोग ऐसा मनौती करके भी देव जाते हैं और वहाँ जो है छठ व्रत को करते हैं।
तो तरुणावस्था में इनका विवाह गया प्रमंडल में स्थित सूर्यतीर्थ देव के जमींदार फतेह नारायण सिंह की बेटी से हुआ था। कुंवर सिंह ये सिंहासना सिंहासनम आरूढ़े, कह रहा है कि कुंवर सिंह जब सिंहासन पर बैठे, कुंवर सिंह जब सिंहासन पर बैठे जगदीशपुरे अनेक जन कल्याण से कार्यक्रमाः संचालिता। तो जगदीशपुर में, जगदीशपुरे जगदीशपुर में अनेक जन कल्याणकारी कार्यक्रम चलाए। वीर कुंवर सिंह जब सिंहासन पर बैठे तो जगदीश जगदीशपुर में अनेक जन कल्याणकारी कार्यक्रम चलाए। अनेन उदार हृदय न्याय व्यवस्थायां सर्वेषां वर्गाणां प्रतिनिधित्वं नियोजिताम। अनेन उदार हृदयेन, इस उदार हृदय के द्वारा न्याय व्यवस्थायां न्याय व्यवस्था में सर्वेषां वर्गाणां सभी वर्गों का प्रतिनिधित्व नियोजितम, प्रतिनिधित्व जो है नियुक्त किया। सभी धर्म और वर्ग के लोगों को उन्होंने अपने राज दरबार के प्रतिनिधि के रूप में रखा। सर्वत्र शांति समृद्धि च संस्थापिते, सर्वत्र जहां तक उनका राज्य था वहां तक सभी जगह शांति और समृद्धि की स्थापना हुई। आगे लिखता है कि 1845 तमे ख्रीष्ट वर्षे, 1845 ईस्वी वर्ष में भारते प्रखर रूपेण आंग्ल शासन विरोधस्य ज्वाला प्रज्वलिता। भारत में प्रखर रूप में अंग्रेजी शासन के विरोध की ज्वाला प्रज्वलित हुई। 1845 ईस्वी वर्ष में भारत में प्रखर रूप में अंग्रेजी शासन के विरोध में ज्वाला प्रज्वलित हुई। भारतीय जगे। तदानीम आंग्ल शासकेषु भयम व्याप्तम। उस समय अंग्रेज शासकों में भय व्याप्त हो गया, अंग्रेज शासकों में डर व्याप्त हो गया। अंग्रेज डर गए कि अब भारतीय जो है स्वाधीनता के लिए लड़ेंगे। आंग्लानाम विरोधे प्रचलितेषु आंदोलनेषु कुंवर सिंह से सक्रिया भूमिका बभुआ। अंग्रेजों के विरोध में चलने वाले आंदोलनों में कुंवर सिंह की सक्रिय भूमिका हुई। अंग्रेजों के विरोध में जो आंदोलन चल रहा था उस आंदोलन में बाबू वीर कुंवर सिंह ने सक्रिय भूमिका निभाई। अठारह सौ सत्तावन तमी ख्रीष्ट वर्षे भारत वर्ष ख्रीष्ट वर्षे भारतस्य प्रथमः स्वतंत्रता संग्रामो अभवत्। लिख रहा है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी वर्ष में भारत में पहला स्वतंत्रता संग्राम हुआ था। भारत में पहला स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। कुंवर सिंह स्वसेनायाम वीर युवकान गृहीतवान। कुंवर सिंह ने अपनी सेना में वीर युवकों को लिया।
आंग्ल अधिकारिणः आंदोलनं विफलीकर्तुं तथा आंदोलनकारिणः अवरोद्धुं निग्रहीतुं ताड़यितुं च अनेकानुपायान् अकुर्वन्। लिख रहा है कि आंग्ल अधिकारिणः अंग्रेज अधिकारी आंदोलनम विफलीकर्तुम आंदोलन को विफल करने के लिए आंदोलनकारिणः आंदोलनकारियों को अवरोद्धुम रोके, निग्रहीतुम पकड़े, ताड़यितुम पीटे, अनेकानुपायान कुर्वन् और भी अनेक उपाय किए। अंग्रेज अधिकारी आंदोलन को विफल करने के लिए आंदोलन करने वाले लोगों को पकड़े, रोके, पकड़े और पीटे, ऐसा अनेक उपाय किए। उस समय हमारा भारत क्या था? अधीन था। किसके अधीन था? इंग्लैंड के अधीन था, अंग्रेजों के अधीन था। अठारह सौ सत्तावन तमे ख्रीष्टवर्षे जून मासस्य उन्नीस तमे दिनांके पाटलिपुत्रे स्वतंत्रता सेनानिनः तिरंगम ध्वजम समुलितवन्तः। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी वर्ष में जून महीने के 19 तारीख को, यानी 19 जून अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को पाटलिपुत्रे पटना में स्वतंत्रता सेनानी और स्वतंत्रता सेनानियों ने तिरंगम ध्वजम समूलितवंता, तिरंगा झंडा को फहरा दिए। 19 जून अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को पटना में स्वतंत्रता सेनानियों ने तिरंगा झंडा को फहरा दिया। तत्र टेलरस्य दमन चक्रेण अनेके वीरपुत्राः निगृहीताः मृत्युदंडं च प्राप्ताः। तत्र वहां टेलरस्य टेलर का दमन चक्रेण दमन चक्र द्वारा अनेक वीरपुत्र पकड़े गए और मृत्यु दंड को प्राप्त हो गए। वहां अर्थात पटना में अंग्रेज अधिकारी था, उसका नाम था टेलर, और वहां टेलर का दमन चक्र था, बड़ी दमनकारी था वह शासक, और उसके दमन चक्र द्वारा अनेक वीरपुत्रों को पकड़ा और मृत्युदंड दे दिया गया। आज भी जो वह झंडा फहरा है 19 जून अठारह सौ सत्तावन का, पटना का वह स्थान शहीद स्मारक के नाम से जाना जाता है। वहां पर सात जवान इस बिहार के झंडा फहरा रहे हैं और जैसे झंडा उन सबों ने फहराया है उसी रूप में टेलर के द्वारा गोली मार दी गई है। और आज भी आप जाएंगे पाटलिपुत्र के शहीद स्मारक को देखेंगे तो लगेगा कि इस बिहार के वीर पुत्रों ने उस ध्वज को फहराया है, भले अपने जान को गंवा दिया।
तो यह देशभक्ति है, यह हम सब में होनी चाहिए। आगे देखते हैं, आगे लिखता है कि तत्वर्षे, उसी वर्ष यानी अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में ही जुलाई मासस्य छब्बीस तमे दिनांके दानापुर शिविरस्य विद्रोहिणः सैनिकाः आराम प्रति प्रस्थातुम आरब्धवन्तः। kunvar singh से नेतृत्व आत्मना उत्सर्गाय प्रस्तुताः। उसी वर्ष अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में जुलाई महीने के 26 तारीख को, यानी 26 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को दानापुर शिविर के विद्रोही सैनिक आरा की ओर प्रस्थान कर गए। दानापुर शिविर से चल दिए, आरा पहुंचे। kunvar singh से नेतृत्व आत्मना उत्सर्गाय प्रस्तुता, और kunvar singh के नेतृत्व में अपने आप को समर्पित कर दिए कि अब आप जैसा कहेंगे उसी तरह से हम लोग अपना कार्य करेंगे। जुलाई मासस्य उनतीस तीस दिनांक के पाँच सौ सैनिक सह डनवर नाम का आंग्ल सैन्य अधिकारी veer kunvar singh पराजितो अभवत्। कह रहा है कि जुलाई महीने के उनतीस तीस तारीख को, उनतीस तीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन को पाँच सौ सैनिकों के साथ जो डनवर नाम का अंग्रेज अधिकारी था veer kunvar singh से हार गया। पहली घटना थी, इस भारत की पहली घटना थी कि जब कोई अंग्रेज अधिकारी किसी भारतीय से हार गया था। अनया घटनया, कह रहा है कि इस घटना से क्रांतिकारी उत्साह वर्धिता, क्रांतिकारियों में उत्साह बढ़ गया, क्रांतिकारियों में उत्साह बढ़ गया। क्रांतिकारी यह समझ गए कि हम अंग्रेजों पर विजय प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि kunvar singh ने डनवर को हरा दिया था। तदा संपूर्ण प्राचीन शाहाबाद मंडले kunvar singh से अधिकार संजाता। तब पूरे प्राचीन शाहाबाद जिले में kunvar singh का अधिकार हो गया। पूरा शाहाबाद, आज एक ही शाहाबाद से चार जिला है, भोजपुर, बक्सर, रोहतास और कैमूर। उस समय इन चारों जिलों को मिलाकर के एक जिला था और उस जिला का नाम था शाहाबाद। तो पूरे प्राचीन शाहाबाद जिले में kunvar singh का अधिकार हो गया, अंग्रेज मुक्त हो गया शाहाबाद। kunvar singh क्षेत्रात् क्षेत्रानंतरम गत्वा विद्रोहम उद्घोषयत जनांच संगठितान अकरोत्। kunvar singh क्षेत्र और क्षेत्र से बाहर जाकर के विद्रोह की घोषणा किए, जनान च संगठितान अकरोत् और लोगों को इकट्ठा किए। अस्मिन क्रमे, इस क्रम में तेन उनके द्वारा रामगढ़ से रामगढ़, मिर्जापुर से विजयगढ़ से च यात्रा कृता। इस क्रम में वह रामगढ़, मिर्जापुर और विजयगढ़ की यात्रा किए। नवंबर से सप्तमे दिनांके ग्वालियर से सेना kunvar singh से सेनायाम समाविष्टा।
लिख रहा है कि 7 नवंबर को ग्वालियर की सेना वीर कुंवर सिंह की सेना में मिल गई। <coughs> 7 नवंबर अठारह सौ सत्तावन को, 7 नवंबर अठारह सौ सत्तावन को ग्वालियर की सेना वीर कुंवर सिंह की सेना में मिल गई। कुंवर सिंह से विजय अभियानम आजमगढ़े गाजीपुरे सिकंदरपुरे च सफल सफलतया संपन्नम। कुंवर सिंह का विजय अभियान आजमगढ़, गाजीपुर और सिकंदरपुर में सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। यानी जिधर भी कुंवर सिंह गए वह स्थान अंग्रेज मुक्त होते चला गया, वहां से अंग्रेज भागते गए। आगे देखते हैं अब हम आ गए अठारह सौ अंठावन ईस्वी में और लिखता है कि अठारह सौ अंठावन तमे ख्रीष्टाब्दे अप्रैल मासस्य बाईस तमे दिनांके वीर कुंवर सिंह से स्वसैनिक स गंगा पारम गच्छत आंग्लानां भुसुंडी गोलिका प्रहारेण दक्षिण हस्तो विकृतो जातः। लिख रहा है कि अठारह सौ अंठावन ईस्वी में अप्रैल महीने का 22 तारीख था। 22 अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी को वीर कुंवर सिंह अपने सैनिकों के साथ, स्वसैनिक अपने सैनिकों के साथ गंगा पारम गच्छता, गंगा पार जा रहे थे, गंगा के उस पार से इस पार आ रहे थे। आंग्ला नाम भुसुंडी गोली का प्रहारेण, तब तक अंग्रेजों के बंदूक की गोली के प्रहार से दक्षिण हस्तो विकृत हो जाता, उनका दाहिना हाथ बेकार हो गया। यानी उनके दाहिने हाथ में, वीर कुंवर सिंह के दाहिने हाथ में गोली लग गई, गोली लग गई। अंग्रेज आक्रमण कर दिए और वीर कुंवर सिंह के दाहिने हाथ में गोली मार दिए। लेकिन यह वीर सह स्वयमेव हस्तम खड्गेन खंडयित्वा गंगाय समर्पितवान। वह स्वयं ही अपने एक हाथ में तलवार लेकर के दूसरे हाथ को काट करके जिस हाथ में गोली लगी थी गंगा समर्पितवान, गंगा को समर्पित कर दिए। गंगा को समर्पित कर दिए कि लो मां, यह अंग्रेजों के द्वारा हाथ जो है खंडित कर दिया गया, अब यह इस शरीर में रहने के योग्य नहीं है, और वह काट करके गंगा को दान कर दिए, फेंक दिए। ततो द्वितीय दिने, ठीक उसके दूसरे ही दिन 22 तारीख को यह घटना घटी है। 23 तारीख को यानी <clears throat> 23 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को लेग्रैंड नामक आंग्ल सेनापति सह पराजितवान। 23 तारीख को ही लेग्रैंड जो अंग्रेज सेनापति था उसके साथ युद्ध हुआ और उसको वीर कुंवर सिंह ने हरा दिया।
अनेन सर्वत्र वीर कुंवर सिंह से जय घोषा समारब्धा, जिससे हर जगह बाबू वीर कुंवर सिंह का जय घोष हुआ। बाबू वीर वीर कुंवर सिंह की जय इस प्रकार का नारा लगा। अप्रैल मासस्य अयमेव तेईस तमो दिनांक विजय दिवस इति समुद्घोषित। अप्रैल महीने का यह तेईस तारीख विजय दिवस के रूप में घोषित हुआ कि हम लोग इस दिवस को यानी तेईस अप्रैल को विजय दिवस मनाएंगे। क्या मनाएंगे? विजय दिवस मनाएंगे। आगे लिखता है कि युद्धे सत्यम संघर्षरतस्य वीर कुंवर सिंह से शरीर अवयवाः विकृताः व्रणान्विताः च जाताः। युद्ध में हमेशा संघर्ष करने के कारण वीर कुंवर सिंह के शरीर के जो अवयव थे, जो शरीर था, वह विकृत और वो बीमार हो गए। फलतः अप्रैल मासस्य छब्बीस तमो दिनांके भारत मातुः वीरपुत्रो अयम दिवंगता। फलतः अप्रैल महीने के 26 तारीख, अप्रैल महीने के 26 तारीख को भारत मातु वीरपुत्रो अयम दिवंगता, भारत माता का यह वीर पुत्र जो है दिवंगत हो गया, अर्थात इस धराधाम को छोड़ करके चले गए। सत्यमेव भणिताम, सत्य ही कहा गया है, कृतिर्यस्य च जीवति। कृति शब्द का अर्थ होता है यश। यश सदैव जीवित रहता है। जितने भी महापुरुष हुए वो आज नहीं हैं, लेकिन उनका यश आज भारत गाता है और उनका यश क्या है, स्थिर है जब तक यह धरती रहेगी। महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस इत्यादि जितने भी महापुरुष हुए हैं, उन महापुरुषों का आने वाली पीढ़ी श्रद्धा के साथ नमन करेगी। हमें भी इनके आचरण से, इनके व्यवहार से, इनके ज्ञान से शिक्षा लेनी चाहिए। तो इस प्रकार यह हम लोग पाठ जो है अध्ययन कर लिए। द्वादश पाठ वीर कुंवर सिंह। अब इसके अभ्यास कार्य के लिए हम अगला वीडियो बनाएंगे, अगले क्लास में पढ़ाएंगे। यदि आपको समझ में आया हो आप अवश्य सब्सक्राइब करें और यदि आप कक्षा नौवीं के छात्र हैं तो अपने मित्रों को भी शेयर करें। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामना।